दोस्तों कि आपको पता है कि भगवान राम के पास एक ऐसी विध्या थी जिसकी बदोलत उन्होंने भूक और प्यास पर विज्यप्राप्त कर दिन इस जानकारी के लिए वीडियो को लास तक देखेंब वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और ज्यादा से ज्यादा शेयर करिएगा और हाँ आगर चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा तो चलिए जानते हैं ऐसी कौन सी विद्या थी जिसकी बदौलत भगवान राम को ना तो भूक लगती थी और नहीं प्यास दोस्तों इस बात का वर्ण वालमी की रामायर में किया गया है वालमी की रामायर में ये बताया गया है कि भगवान राम बिना खाए हजारों वर्षों तक रह सकते थे उनको ये शक्ति उनके गुरु विश्वा मित्र ने दी थी वालमी की रामायर में ये वर्णन मिलता है कि जब विश्वा मित्र राजा दश्रत से आदेश लेकर राम और लक्ष्मण को अपने आश्रम लेकर जा रहे थे तब ही उन्होंने राम को बला और अतिबला नामक विद्या दी थी इसका वर्णन वालमी की रामायर के प्रथम खंड में मिलता है इस दिव् विश्वा मित्र से पूछा था की बला और अतिबला नामकी इस दिव्य विद्या की क्या विश्यष्वा प्रभामित्रन ने कहा राम इस दिवे मंत्र के प्रभाव से तुम्हें कभी श्रम का अनुभव नहीं होगा ज्वर नहीं होगा तुम्हारे रूप में किसी प्रकार का विकार या उलट फेड नहीं होने पाएगा सोते समय या असावधानी की अवस्था में भी राक्षश उत्तर देने में भी कोई तुम्हारी तुलना नहीं कर सकेगा इन दोनों वित्याओं को प्राप्त हो जाने पर तुम्हारी कोई भी समानता नहीं कर पाएगा क्योंकि ये बला और अतिबला नामक की विद्याएं सभी प्रकार के ग्यान की जन्नी हैं बला और अतिबला का अ हड़ करो इन दोनों विद्याओं का अध्यन कर लेने पर इस भूतल पर तुमारे यश्का विस्तार होगा इस दिवे विद्या को विश्वा मित्र जी ने राम को ही क्यों दिया था इसका भी कारणत वालमी की रामयार में उन्होंने बताया है उसमें लिखा है कि राम के और तपस्या से प्राप्त किया था विश्वा मित्र जी जानते थे कि रामचंद जी का जन में ही राक्षसों के संगहार के लिए हुआ है इसलिए सभी बाधाव से निपटने के लिए वो भगवान राम को हमेशा कुछ न कुछ नया उपाए बताते रहते थे क्योंकि राक् विश्वा मित्र के साथ यात्रा प्रारम हुई तो शुरू में ही विश्वा मित्र जी रामचंद जी को बला और अति बला नाम की विद्या सिखाना जा रहे थे तो दोस्तों ये थी जानकारी उस विद्या के बारे में जो भगवान राम के पास थी जिसके कारण उन्हें न तो भूक लग सकती थी और नहीं प्यास भगवान भोले नाज सदेवाब की रक्षा करे तो मिलते हैं अगली नई वीडियो के साथ तब तक के लिए रादे रादे